नमस्कार, आज हम लोग कक्षा दसवीं दूसरा पाठ राज्य व राष्ट्र की आय पढ़ेंगे। तो हम सबसे पहले समझेंगे राज्य व राष्ट्र की आय, आखिर राज्य क्या है। तो हम समझते हैं कि उस संगठित इकाई को कहते हैं जो एक शासन सरकार के अधीन हो। राज्य संप्रभुत्वता संपन्न हो सकता है। इसके अलावा किसी शासकीय इकाई या उसके किसी प्रभाग को भी राज्य कहते हैं। भारत के प्रदेशों को भी हम राज्य का दर्जा देते हैं, जैसे आपका बिहार भी एक राज्य है। आगे है आपका राष्ट्र की आय। ये देखिए आपका राष्ट्र की आय। तो किसी देश की उत्पादन व्यवस्था से अंतिम उपभोक्ता के हाथों में जाने वाली वस्तुओं या देश की पूंजीगत संसाधनों के विशुद्ध जोड़ को ही राष्ट्रीय आय कहते हैं। ये क्या है, जो आप देखते हुएगा कि राष्ट्रीय आय होता क्या है, तो राष्ट्रीय आय किसी भी देश के अंदर एक निश्चित अवधि में उत्पादित जितने भी सामान वस्तु बने हैं, सेवाएं, मौद्रिक मूल्य जिसमें विदेशी पैसा को भी शामिल किया जाता है, ये सब राष्ट्रीय आय में होते हैं। थोड़ा सा यहाँ पर परिचय है कि किस प्रकार से पिछले अध्याय में हमने आर्थिक विकास के विभिन्न संकेतों का अध्ययन किया है। राष्ट्रीय व प्रति व्यक्ति आय में वृद्धि विकास का एक महत्वपूर्ण संकेत माना जाता है। कुछ अर्थशास्त्रियों ने आर्थिक विकास की अवधारणा और अधिक व्यापक बनाने का प्रयास किया है। इसे जीवन की गुणात्मक तथा सामान्यतक मन सामान्य तक जीवन स्तर में सुधार से जोड़ने का प्रयास किया गया है। अब हम चलते हैं बिहार की आय के बारे में समझेंगे कि आखिर बिहार की आय है क्या और किस प्रकार से यह। तो बिहार के राज्य घरेलू उत्पादन में कृषि, उद्योग, परिवहन, व्यापार आदि राज्य सभी क्षेत्र उत्पादित वस्तुओं और सेवाओं का मूल्य सम्मिलित करता है। राज्य के इन विभिन्न क्षेत्रों की आय, मतलब एक राज्य में ये सब जो सेवाएं हैं उसकी आय पर भी राज्य की आय निर्भर करता है और इसी पर उसकी आमदनी निर्भर करती है तथा इनके बदले से राज्य की आय में भी वृद्धि होती है। विगत वर्षों के अंतर्गत बिहार में प्राथमिक क्षेत्र के उत्पादन में कमी हुई है, जिसका प्रमुख कारण कृषि क्षेत्र में गिरावट है। द्वितीयक अथवा औद्योगिक क्षेत्र के उत्पादन में कोई विशेष परिवर्तन यहाँ देखने को नहीं हुआ है तथा राज्य के घरेलू उत्पाद मतलब कुटीर उद्योग में इस क्षेत्र का सबसे न्यूनतम योगदान रहा है। वर्तमान में बिहार के राज्य घरेलू उत्पादन में सेवा क्षेत्र अंशदान सर्वाधिक अधिक है। तो सबसे ज़्यादा यहाँ पर सेवा क्षेत्र जो है वही आमदनी का जरिया है, जिसमें संचार सेवा, व्यापार, होटल, रेस्टोरेंट इत्यादि महत्वपूर्ण है। ये आप ग्राफ के माध्यम से यहाँ पर देख सकते हैं किस प्रकार से किस चीज़ों का ये ग्राफ दिया गया है। यहाँ पर हम राष्ट्रीय आय को फिर से समझेंगे। देखिए यहाँ पर दे रहा है आधुनिक अर्थशास्त्र का अध्ययन राष्ट्रीय आय की धारणा संबंध राष्ट्रीय आय का स्तर किस प्रकार निर्धारित करता होगा, किन कारणों से परिवर्तन होते हैं, इस कमी को वृद्धि को ये अत्यंत महत्वपूर्ण प्रश्न राष्ट्रीय आय के माध्यम से जानते हैं, जो कि मैंने पहले ही बता चुका हूँ। अब हम समझेंगे राष्ट्रीय आय की परिभाषा, अल्फ्रेड मार्शल की परिभाषा। अल्फ्रेड मार्शल के अनुसार किसी देश का श्रम और पूंजी उसके प्राकृतिक संसाधन पर क्रियाशील होकर प्रतिवर्ष वस्तुओं का एक शुद्ध समूह उत्पन्न करते हैं, जिनमें भौतिक तथा अभौतिक पदार्थ तथा सभी प्रकार की सेवा सम्मिलित होती है। यह देश की वास्तविक विशुद्ध वार्षिक आय या राष्ट्रीय लाभांश है। उनका कहना है कि किस देश का श्रम और पूंजी प्राकृतिक संसाधन जिसके पास ज़्यादा है वो आगे बढ़ सकता है। इस प्रकार मार्शल के अनुसार देश के प्राकृतिक संसाधनों पर और पूंजी का प्रयोग करने में प्रतिवर्ष वस्तुओं और सेवाओं का एक समूह पैदा होता है, जिसे हम कुल उत्पादित कहते हैं। लेकिन इन कुल उत्पाद विशुद्ध राष्ट्रीय आय नहीं है, क्योंकि इसे प्राप्त करने में मशीन की घिसावट के रूप में पिछड़ी पिछली आय का भी कुछ अंश खर्च होता है। इसीलिए एक वर्ष के उत्पादन में अचल पूंजी की घिसावट तथा प्रतिस्थापन व्यवस्था आदि निकालने के बाद जो शेष बच जाता है वह उस वर्ष का राष्ट्रीय आय कहलाता है। प्रोफेसर पिंगू की परिभाषा, राष्ट्रीय लाभांश किसी समाज की वास्तविक आय का एक भाग है जिसमें विदेशों से प्राप्त आय भी सम्मिलित किया जाता है, इसे मुद्रा के रूप में मापा जाता है। मार्शल की तरह पिंगू ने भी उत्पादित संपत्ति को राष्ट्रीय आय का आधार माना है। देखिए, अगर पैसा विदेश से भी आता है तो वो राष्ट्रीय आय में गिनती किया जा सकता है, लेकिन इन्हें केवल उन्हीं वस्तुओं तथा सेवाओं को राष्ट्रीय आय में शामिल किया है जिनका विनिर्मय विनिमय होता है, अर्थात जिन्हें मुद्रा द्वारा मापा जा सकता है। और अब देखिए यहाँ पर तीसरी परिभाषा, यहाँ पर प्रोफेसर फिशर की परिभाषा है, वास्तविक राष्ट्रीय आय वार्षिक शुद्ध उत्पादन का एक भाग है जिसका उस वर्ष में प्रत्यक्ष रूप से उपभोग किया जाता है। आखिर क्या है तो समझते हैं उसको। राष्ट्रीय आय की तीन प्रमुख धारणाएं हैं। उनके अनुसार राष्ट्रीय आय एक वर्ष में उत्पादित सभी वस्तुओं और सेवाओं का मूल्य है। एक साल में जितना भी वस्तु बना, किना गया और जितना बेचा गया और जो बचता है उसी को हम राष्ट्रीय आय कहते हैं। सामाजिक की संपूर्ण आय अथवा व्यय, देखिए यहाँ पर भी बताया जा रहा है, इस प्रकार समाज की शुद्ध उत्पत्ति, कुल आय व व्यय तीनों ही एक दूसरे के बराबर है। अब समझते हैं आय का चक्रीय प्रभाव है क्या। ये देखिए आपका आय का चक्रीय प्रभाव, इसको समझेंगे। तो आय का चक्रीय प्रभाव अर्थशास्त्र का एक मॉडल है। यह मॉडल अर्थव्यवस्था के प्रमुख बाजार होने वाले लेन देन, आप जाते हैं बाजार में तो जो खरीद बिक्री करते हैं, आर्थिक एजेंडे के बीच के पैसा व माल व सेवा को दर्शाता है। आप जो भी काम करते हैं, जो भी सामान किनते हैं, उसको वह दर्शाता है। पैसे और माल के आदान प्रदान का प्रवाह दिखाया जाता है, जिसमें हम दो आर्थिक चरों का प्रवाह विपरीत दिशा में चलती है। दोनों क्या होती है? विपरीत दिशा में चलती है।
यहाँ देखिए राष्ट्रीय आय की धारणा है, किस प्रकार से राष्ट्रीय आय चलती है, तो यहाँ पर आप ग्राफ के माध्यम से समझ सकते हैं। पहला है आपका कुल घरेलू उत्पाद। तो घरेलू उत्पाद की धारणा एक बंद अर्थव्यवस्था से संबंधित है। कुल घरेलू उत्पाद का एक देश के भौगोलिक सीमा के अंदर लेखा वर्ष में उत्पादित अंतिम वस्तु और सेवाओं का मौद्रिक मूल्य है। ये क्या है? मौद्रिक मूल्य है। जो वस्तु आपके पास है जिसने बेच दिया और फिर किना, और जो आपके पास शेष है, इसके लिए आप एक छोटा सा उदाहरण भी समझ सकते हैं। जैसे आपके पास कुछ पैसे हैं, आपने वो बाजार में गए और खर्चा किया, और जो आपके पास शेष बच गया वो आपका होता है, उसी पर वो क्या करते हैं, कुल घरेलू उत्पाद कहते हैं। दूसरा है कुल राष्ट्रीय उत्पाद, तो जिसको हम जी एन पी कहते हैं। तो किसी भी देश में एक वर्ष के अंतर्गत जिन वस्तुओं और सेवाओं का उत्पादन होता है उनके मौद्रिक मूल्य को कुल राष्ट्रीय उत्पादन कहते हैं। जो चीज़ उत्पादित हुआ और जो बिक गया और कुछ उसका लाभांश हुआ, वही हो गया कुल राष्ट्रीय उत्पाद। तीसरा है शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद एन एन पी। किसी देश की अर्थव्यवस्था की वास्तविक स्थिति का ज्ञान प्राप्त करने के लिए शुद्ध राष्ट्रीय उत्पादन की धारणा अत्यधिक महत्वपूर्ण है। कुल राष्ट्रीय उत्पाद एक निश्चित अवधि में देश के संपूर्ण उत्पाद का मौद्रिक मूल्य है। क्या है? तो मूल्य है। यहाँ पर एक और है पॉइंट, कुल राष्ट्रीय आय। तो कुल राष्ट्रीय आय की धारणा कुल राष्ट्रीय उत्पाद की धारणा पर आधारित है। जितना आप उत्पादित कीजिएगा, जितना बेच पाइएगा, वही राष्ट्र कुल राष्ट्रीय आय है। और राष्ट्रीय आय का मतलब होता है राष्ट्रीय आय के साधन लागतों पर राष्ट्रीय आय भी कहते हैं। शुद्ध राष्ट्रीय उत्पादन में प्रत्यक्ष करों को घटाने व सरकार अनुदान की रकम जोड़ने के बाद जो राशि बचती है, जो राशि आपके पास है, जो खर्चा करने के बाद आपके जो लोन लिए हैं उसके बाद और जो आपके पास लाभांश बचा हुआ है, वही राष्ट्रीय आय में जोड़ा जा सकता है। अब राष्ट्रीय आय की माप यहाँ पर समझते हैं। तो यदि किसी देश के प्राकृतिक संसाधन व श्रम और पूंजी लगातार उसका उपयोग किया जाता है तो उसके प्रत्येक वर्ष एक निश्चित मात्रा में वस्तु और सेवाओं का उत्पादन होता है। सरल शब्दों में यह देश की राष्ट्रीय आय है। इस प्रकार राष्ट्रीय आय एक निश्चित अवधि में देश के कुल उत्पादक का मौद्रिक मूल्य है तथा वस्तुओं और सेवाओं की उत्पादन प्रक्रिया ही इसका सृजन करता है। जैसे आप कोई भी माल ज़्यादा बना लिए और बिकता नहीं है तो क्या होता है, माल खराब हो जाता है। लेकिन जो बिक गया फिर माल लिए फिर बेचे तो ये सब क्या कहलाता है, आय कहलाता है। आय एक प्रवाह है तथा कुल उत्पादन का प्रवाह कुल राष्ट्रीय आय का प्रवाह उत्पन्न करता है। अतः कुल राष्ट्रीय आय और कुल राष्ट्रीय उत्पादन दोनों एक दूसरे के बराबर होते हैं। अब हम पढ़ेंगे प्राकृतिक आय। अब हम लोग पढ़ेंगे प्रति व्यक्ति आय क्या है। तो प्रति व्यक्ति आय को हम राष्ट्रीय आय के संबंध में भी समझ सकते हैं। तो प्रति व्यक्ति आय किसी देश के नागरिकों की औसत आय कुल राष्ट्रीय आय में कुल जनसंख्या से भाग देने पर जो भागफल आता है उसे प्रति व्यक्ति आय कहते हैं। इस प्रकार प्रति व्यक्ति आय को धारण राष्ट्रीय आय से जुड़ी हुई है। राष्ट्रीय आय आज राष्ट्रीय आय में वृद्धि होने पर प्रति व्यक्ति आय में भी वृद्धि होती है, लेकिन राष्ट्रीय आय में वृद्धि होने पर प्रति व्यक्ति आय में प्रत्येक अवस्था में वृद्धि नहीं होगी। यदि आय में होने वाली वृद्धि के साथ ही किसी देश की जनसंख्या में उसी के अनुपात में बढ़ जाता है तो प्रति व्यक्ति आय नहीं बढ़ेगा और लोग के जीवन स्तर में कोई सुधार नहीं होगा। यदि राष्ट्रीय आय की तुलना में जनसंख्या की वृद्धि दर अधिक है तो प्रति व्यक्ति आय घट जाएगी। अब हम पढ़ेंगे विकास में राजकीय, राष्ट्रीय व प्रति व्यक्ति आय का योगदान। किसी भी देश की आर्थिक विकास में राजकीय मतलब राज्य का, राष्ट्र मतलब राष्ट्रीय का और प्रति व्यक्ति मतलब हम सबों की आय का महत्वपूर्ण योगदान होता है। ये तीनों ही हमारे आर्थिक जीवन, रहन सहन के स्तर व विकास को प्रभावित करते हैं। राजकीय आय का अभिप्राय राज्य अथवा सरकार को प्राप्त होने वाले आय से होता है। प्राचीन काल में भी सरकार का कार्य देश को विदेशी आक्रमण से बचाना तथा देश के अंदर विधि व्यवस्था कायम रखने तक सीमित था, लेकिन आधुनिक सभ्य समाज में लोक कल्याण की भावना के विकास के साथ सरकार का कार्यक्षेत्र बहुत विस्तृत हो गया है। इसके फलस्वरूप आज सभी देशों की सरकारें करों का निर्धारण करती है, जो कि अधिक आय अथवा धन एकत्र करने का प्रयास करती है। आप जो टैक्स देते हैं, जो आप आयकर देते हैं, वही आपको क्या होता है, आपके विकास के लिए भी सरकार, राज्य सरकार या केंद्र सरकार खर्चा करती है तथा इन धन को सुरक्षा प्रदान करती है। साथ में प्रशासन आदि के साथ ही शिक्षा, स्वास्थ्य और विकास कार्यों पर खर्चा करती है। हमारे लिए शिक्षा पर खर्चा किया जाता है, स्वास्थ्य पर और विकासात्मक कार्य, जो हमारा देश किस तरह से, हमारा राज्य किस तरह से बढ़े। स्पष्ट है कि राजकीय आय अधिक होने पर ही सरकार विकास कार्यों में अधिक योगदान कर सकती है, लेकिन अगर सब लोग टैक्स नहीं देते हैं, इसलिए सरकार के पास पैसा नहीं होता है। तो भारतीय अर्थव्यवस्था एक अर्ध विकसित, मतलब विकासशील नहीं है, विकसित है। तो अर्थव्यवस्था है जो कि सरकार के सक्रिय सहयोग के बिना इस प्रकार की अर्थव्यवस्था का विकास संभव नहीं है। अर्धविकसित व विकासशील अर्थव्यवस्था में संरचनात्मक सुविधाओं का सदा अभाव रहा है। पंचवर्षीय योजनाओं के प्रारंभ होने के समय भारत में विद्युत, परिवहन, संचार, सिंचाई आदि सुविधाओं की बहुत कमी थी। निजी उत्पादकों द्वारा इस प्रकार के संरचनात्मक आधार का निर्माण संभव हुआ। सरकार के सहयोग से भारत में सार्वजनिक क्षेत्र के सुदृढ़ आर्थिक संरचना का निर्माण किया गया। आर्थिक विकास का राष्ट्रीय आय में घनिष्ठ संबंध है। जो राष्ट्र का आय है उसमें इसका संबंध बहुत ही अनुनाश्रय कहा जा सकता है। किसी भी देश की आर्थिक विकास के लिए राष्ट्रीय आय में वृद्धि आवश्यक है। राष्ट्रीय आय में वृद्धि उपभोग व विनियोग की वस्तुओं में होने वाली वृद्धि का परिचायक है। उपभोग की वस्तु की आपूर्ति बढ़ने से लोगों का जीवन स्तर ऊँचा होता है और विनियोग की वस्तु आर्थिक विकास की प्रक्रिया को तीव्र बनाने में सहयोग करती है तथा इससे हमारी जीवन उत्पादन क्षमता विकास का मूल उद्देश्य राष्ट्रीय व प्रति व्यक्ति आय में वृद्धि अथवा देश के नागरिकों के जीवन स्तर को ऊंचा उठाना है। सामान्यतः राष्ट्रीय आय में वृद्धि होने पर देशवासियों की प्रति व्यक्ति आय भी बढ़ेगी, लेकिन इसके लिए राष्ट्रीय आय का समुचित वितरण आवश्यक है। भारत के राष्ट्रीय आय का वितरण बहुत विषय है कि किस प्रकार से उसको मनाया जाए। कुछ थोड़े से व्यक्तियों के हाथ में केंद्रित है। इसके फलस्वरूप देश के व्यापक निर्धनता विद्यमान है तथा अधिकांश भारतवासियों के जीवन स्तर आज भी निम्न है। देश के समान नागरिकों की औसत अथवा प्रति व्यक्ति आय में वृद्धि के लिए राष्ट्रीय आय का समुचित विकास आवश्यक है। ये वीडियो आप न्यू Education Point के तरफ से समरी के रूप में देख रहे थे। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय बिहार।